हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी जो है वीडियो को शेयर करें। और इसके बाद जो है अगर जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको जो है एक बेल आइकन मिलेगा, वहाँ पे प्रेस ज़रूर करें। उससे क्या होगा कि जो भी हम नई वीडियो डालेंगे वो आपको जो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, इसके अलावा जिन भी बच्चों को जो है हरियाणा एग्जाम की तैयारी के लिए कंप्लीट मॉक टेस्ट चाहिए था, उन्हें जो है हम एक ऐप बता रहे हैं जहां पे जाके जो है आप टेस्ट सीरीज खरीद सकते हैं। तो ये है परीक्षा ऐप, जहां पे आपको हरियाणा के जो भी पेपर होंगे, चाहे Patwari हो, Police हो, हर एक के लिए जो है मॉक टेस्ट मिलेंगे। और ये मॉक टेस्ट जो होंगे वो नए पैटर्न पर आधारित होंगे। ओके, जब आप इन टेस्ट सीरीज को खरीदेंगे तो वो आपको 250 में मिलेगा। लेकिन जब आप हमारा जो ये यूज कोड लिखा हुआ है यहाँ पे, जो कोड यूज करेंगे TOPPERS40, तो आपको इस पे 40% ऑफ मिलेगा। फिर आपको ये 250 के बजाय जो है 149 में अवेलेबल हो जाएंगे, जिसपे आपको 101 रुपए की जो है छूट मिल जाएगी। ओके, ऐप का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं साइंस से रिलेटेड कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो शुरू करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, 1 माइक्रोन किसके बराबर है? Ten raise to power minus nine metre, ten raise to power minus six metre, ten raise to power minus twelve metre या ten raise to power minus fifteen metre. तो 1 माइक्रोन जो है ये बराबर होता है ten raise to power minus six के। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। Ten raise to minus nine metre जो है ये बराबर होता है 1 नैनोमीटर के, और माइनस ट्वेल्व जो है ये होता है 1 पिकोमीटर के बराबर, और माइनस फिफ्टीन जो है ये 1 फे-, फेमटोमीटर के बराबर, फेमटोमीटर। तो 1 femtometre ten raise to power minus fifteen, 1 picometre ten raise to power minus twelve metre, ten raise to power minus six यानी कि 1 माइक्रोन, और ten raise to power minus nine means 1 nanometre होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रमापी का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? क्षेत्रमापी या, यानी कि planimeter, P L A N I M E T E R, इसका प्रयोग जो है क्या मापने के लिए किया जाता है? ओके, तो राइट आंसर हो जाएगा क्षेत्र को मापने के लिए किया जाता है क्षेत्रमापी का प्रयोग। नेक्स्ट है, निमज्जित वस्तु का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? निमज्जित वस्तु मीन्स जो जल के भीतर वस्तुएं डूब जाती है उनका पता लगाने के लिए, जैसे जहाज है, पनडुब्बी है, इनका पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है सोनार का। ओके, सोनार की फुल फॉर्म पूछ सकते फिर आपसे, सोनार होता है तो ये होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, समुद्र में डूबी वस्तु का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो क्वेश्चन वही है लेकिन दूसरे तरीके से पूछ सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोनार का प्रयोग किया जाता है। अगला है, वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा ऋजुलेखन के लिए प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे भी? सोनार कहलाता है। ठीक है, तो बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला देखिए, जल प्रवाह को मापने की यूनिट क्या है? माइक्रोमहो, ओम मीटर, मिलीक्यूरी या क्यूसेक? तो देखिए जल प्रवाह को जो मापने की यूनिट होती है वो होती है क्यूसेक। ठीक है, क्यूसेक से जो है जल प्रवाह मापते हैं, या फिर इसे कहा जाता है क्यूबिक मीटर सेकंड। ठीक है, इसे क्यूबिक मीटर पर सेकंड भी बोला जाता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से क्या वेक्टर परिमाण नहीं है? जो इनमें से वेक्टर क्वांटिटी नहीं है वो बतानी है। गति, वेग, बल, आघूर्ण या विस्थापन। देखिए वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है? जिसमें दोनों चीज होती है, मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। मीन्स जिसमें दिशा भी होती है और परिमाण भी होती है, वो होती है वेक्टर क्वांटिटीज या वेक्टर राशियां कहते हैं जिसे। ओके, इसके एग्जाम्पल क्या होते हैं जो वेक्टर क्वांटिटी होती है? फोर्स हो गया, ठीक है, आ, उसके अलावा displacement, weight, momentum, acceleration, velocity, ये सारी चीजें क्या होती हैं? ये होती है वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर क्वांटिटी कौन सी होती है जिसे हम सदिश या राशि बोलते हैं? वो होती है speed, time, distance, mass, area, density, work, temperature, energy, वो होती है स्केलर क्वांटिटी। तो जो इनमें वेक्टर नहीं है वो बतानी थी। तो देखिए वेग हो गया, विस्थापन हो गया, बल, आघूर्ण हो गया, ये तीनों ही क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है। गति, स्पीड जो है वो क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। तो यहाँ पे राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, पदार्थ की तरंगे किस प्रकार की होती हैं? दो ब्रोगली तरंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगे, अनुप्रस्थ तरंगे या अनुदैर्ध्य तरंगे। तो देखिए जो पदार्थ की तरंगे होती हैं वो कहलाती है ब्रोगली तरंगे। क्वांटम मैकेनिक्स में जो है पदार्थ की तरंगों को क्या कहा जाता है? ब्रोगली तरंगों के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, किसी स्थान पर चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच कोण कैसा होता है? डिक्लिनेशन, अक्षांश, दिगंश या नीति। तो चुंबकीय याम्योत्तर यानी कि मैग्नेटिक मेरिडियन और जियोग्राफिक मेरिडियन के बीच जो एंगल बनता है वो कैसा होता है? वो होता है एंगल ऑफ मैग्नेटिक डेक्लिनेशन। तो यहाँ पे डेक्लिनेशन जो है सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वायुमंडल की कौन सी परत हमें बेतार संचार करने में समर्थ बनाती है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, बाह्य वायुमंडल या मध्य मंडल। बेतार संचार, बिना तार के कम्युनिकेशन, वो किस उसमें होता है? तो देखिए ये वैसे होता है आयन मंडल में, जो मध्य मंडल के ऊपर जो परत होती है आयन मंडल, उसके बाद ये बाह्य बाह्य वायुमंडल में भी होता है, तो राइट आंसर यहाँ पे बाह्य वायुमंडल हो जाएगा। लेकिन अगर ऑप्शन में आपको आयन मंडल मिलता है तो वो ज्यादा सही रहेगा इसका आंसर। ओके, क्योंकि जो आयन मंडल होता है वो कैसी होती है, विद्युत आवेशित होती है और आयनों से मिलकर बनती है, और इसीलिए उसे आयन मंडल भी कहते हैं, और उसी में जो है बिना तार के संचार होता है। ठीक, वायरलेस कम्युनिकेशन कह सकते हैं आप। नेक्स्ट है, सामान्य फसलों के उगने के लिए उपयुक्त उर्वर मिट्टी में निम्नलिखित में से कितना पीएच मान होने की संभावना होती है? तीन, चार, छह से सात, नौ से दस। तो देखिए जो उर्वर मिट्टी होती है उसमें जो पीएच मान होता है वो होता है छह से लेकर सात तक, तो सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ओके, फिर पूछा जा सकता है कि पीएच मान का यूज क्यों किया जाता है, तो पीएच मान यूज करते हैं एसिड और बेस को मापने के लिए। ओके, कितना एसिड है कितना बेस है। सेवन पे न्यूट्रल होता है, सेवन से कम वाले में एसिड होता है और सेवन से ज्यादा वालों में बेस होता है। ठीक है, तो ये कह सकते हैं कि सेवन से पीएच मान जिसका कम हो वो क्या होंगे, एसिडिक, और जिसका ज्यादा हो वो क्या होंगे, बेस। ठीक, नेक्स्ट देखिए, जल विद्युत पावर स्टेशन में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? सौर ऊर्जा, जल की विभव ऊर्जा, जल की गतिज ऊर्जा या जल की वैद्युत रासायनिक ऊर्जा। तो जल विद्युत पावर स्टेशन जो होते हैं उनमें जो अल्टीमेट सोर्स होता है एनर्जी का कौन होता है, सूर्य होता है, मीन्स सौर ऊर्जा होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, जहाजों में समय मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है सोनोमीटर, क्रोनोमीटर, गैल्वेनोमीटर या बोलो, बोरो, बोलोमीटर। तो देखिए जहाजों में समय मापने के लिए जो उपकरण यूज किया जाता है वो है क्रोनोमीटर। ठीक है, इसका यूज किया जाता है समुद्री जो जहाज होते हैं उसमें सही समय का मापन करने के लिए, क्रोनोमीटर। नेक्स्ट है, जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चांद पर ले जाया जाए तो द्रव्यमान बदल जाता है परंतु भार उतना ही रहता है। भार बदल जाता है परंतु द्रव्यमान उतना ही रहता है। भार और द्रव्यमान दोनों बदल जाते हैं, भार और द्रव्यमान दोनों एक समान रहते हैं। तो जब भी किसी वस्तु को पृथ्वी से चांद पर ले जाया जाएगा तो क्या होगा, उसका भार जो होगा वो बदल जाएगा, लेकिन द्रव्यमान जो है वो अपरिवर्तित रहता है, द्रव्यमान जो है सेम रहता है, उतना ही रहता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, और एक तो चीज याद रखिए कि किसी भी वस्तु का जो भार होता है वो पृथ्वी पर उसके भार का, मतलब चांद पर जब जाएगा तो वो पृथ्वी के भार का एक बटा छह भाग होता है सिर्फ, तो यानी कि वो बदल जाता है। ओके, नेक्स्ट है कटरीना नाम दिया गया है उपग्रह को, तारे को, उष्मा तरंग को या प्रभंजन यानी कि हरिकेन को। तो देखिए कटरीना जो नाम दिया गया है वो दिया गया है हरिकेन को। ठीक, हरिकेन है ये, ये आया था 2005 में अटलांटिक महासागर में। ओके, इसी को जो है कटरीना नाम दिया गया था तूफान को। नेक्स्ट है प्रकाश वर्ष किसका एकक है? समय, दूरी, प्रकाश या प्रकाश की तीव्रता। प्रकाश वर्ष यानी कि लाइट ईयर किसका मात्रक है? तो ये है दूरी का। ठीक है, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, डिस्टेंस का है। लाइट ईयर से क्या मेजर करती है? डिस्टेंस। फिर जो है वन लाइट ईयर पूछा जाता है कि किसके बराबर होता है, तो वन लाइट ईयर जो है ये बराबर होता है nine point four six into ten raise to power fifteen metre के। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नासा के किससे संबंधित मिशन का नाम जूनो है? शनि, मंगल, बृहस्पति या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए नासा द्वारा जो है जो मिशन था जूनो, ये था सौरमंडल के पांचवें ग्रह बृहस्पति का अध्ययन करने के लिए। ठीक है, जो 2011 में प्रक्षेपित किया गया था। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के ऐसे प्रथम राष्ट्रपति कौन थे जिन्होंने भारतीय सेना के सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट में 30 मिनट की उड़ान भरी थी? एपीजे अब्दुल कलाम, श्रीमती प्रतिभा पाटिल, के आर नारायणन या डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। तो सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट में जो है 30 मिनट की उड़ान भरने वाले भारत के जो पहले राष्ट्रपति थे वो थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, और ये उड़ान भरी थी उन्होंने 2006 में। ठीक है, उड़ान अभिलेखी का तकनीकी नाम क्या है? गहरा बॉक्स, अंधा बॉक्स, काला बॉक्स या ऊंचाई मापी यंत्र। देखिए उड़ान अभिलेखी कहा जाता है ब्लैक बॉक्स को, यानी कि काला बक्सा। ओके, नेक्स्ट देखिए, सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया? लॉर स्ट्रॉस ने, स्टीव जॉब, जिलेट या स्टीव चेर। तो सेफ्टी रेजर का आविष्कार किया था 1901 में किंगसी जिलेट, जिलेट ने। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ठीक है, सेफ्टी रेजर किंगसी जिलेट ने जो है सबसे पहले कौन से रेजर का किया था? सेफ्टी रेजर का आविष्कार किया था उन्नीस सौ एक में, और 1904 में जो है इसे पेटेंट प्रदान किया गया था।
ठीक है, अगला है पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? James Simpson, Edward Jenner, Alexander Fleming या क्रिस्टियन बर्नार्ड। तो पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में। ये थे एक स्कॉटिश वैज्ञानिक और इन्हें जो है नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। ठीक, पारद थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? प्रिस्टले, फॉरेनहाइट, न्यूटन या गैलीलियो। तो पारद थर्मामीटर का जो आविष्कार था ये किया था फारेनहाइट ने। तो बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, जर्मन वैज्ञानिक थे डीजी फारेनहाइट, उन्होंने जो है 1714 में मरकरी थर्मामीटर यानी कि पारद थर्मामीटर का आविष्कार किया था। ओके, इससे पहले जो इन्होंने 1709 में जो है अल्कोहल थर्मामीटर का भी आविष्कार किया था। ओके, और 1724 में जो है तापमापी भी जो है इन्होंने जारी किया था। ओके, नेक्स्ट देखिए, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? G Marconi, Alexander Graham Bell, J L Baird या थॉमस बेरो। तो टेलीफोन का जो आविष्कार था वो क्या था? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने 1876 में। 1876 में जो है इसे टेलीफोन के लिए पेटेंट प्राप्त किया था मतलब। नेक्स्ट है टेलीफोन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है टीका यानी कि वैक्सीनेशन का आविष्कार किसने किया था? James Simpson, Edward Jenner, Alexander Fleming या क्रिस्टियन बर्नार्ड। तो देखिए टीकाकरण जो है वैक्सीनेशन किसकी देन है? एडवर्ड जेनर की। इसके अलावा चेचक के टीके का आविष्कारक भी कौन है? एडवर्ड जेनर ही है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, गैस इंजन का आविष्कार किसने किया था? डेवी, डायमलेर, डीजल या चार्ल्स। तो गैस इंजन का जो आविष्कार है वो क्या था? गॉट, गॉटलिब डायमलर ने। ठीक है, गॉट, गॉटलिब डायमलर ने जो है गैस इंजन का आविष्कार किया था 1885 में। जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? Carl Benz, Sir Frank Whittle, Thomas Savery, Michael Faraday. तो जेट इंजन का जो आविष्कार था ये क्या था? सर फ्रैंक विटल ने। फिर जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है, किस लॉ पर जो है काम करता है, ये भी पूछा जाता है। तो जेट इंजन जो है रॉकेट लॉ पर काम करता है, यानी कि रॉकेट सिद्धांत पर कार्य करता है। ओके, वायुयान का आविष्कार किसने किया था? Orville Wright and Wilbur Wright, Sir Frank Whittle, Michael Faraday या क्रिश्चियन ह्यूजेनस। तो वायुयान का आविष्कार किया था राइट ब्रदर्स ने, तो Orville Wright and Wilbur Wright, first option जो है सही हो जाएगा।
ओके, नेक्स्ट देखिए, वायुयान और रॉकेट बनाने के लिए कौन सी धातु प्रयोग की जाती है? सीसा, एल्यूमिनियम, निकल या तांबा। तो वायुयान और रॉकेट बनाने के लिए एल्यूमिनियम धातु का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये जो धातु होती है अन्य धातुओं से क्या होती है, वजन में हल्की और सस्ती होती है एल्यूमिनियम। उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी, अमुंदसन, तास्मान या जॉन कॉर्बेट। तो उत्तरी ध्रुव की खोज की थी रॉबर्ट पियरी ने। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। नौसेना के निम्नलिखित जहाजों में से विमान वाहक की पहचान कीजिए। आईएनएस विराट, आईएनएस तलवार, आईएनएस राजपूत या आईएनएस मैसूर। तो इसमें से कौन सा है विमान वाहक? आईएनएस विराट। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। कौन सा प्रक्षेपास्त्र वायु से वायु वाला प्रक्षेपास्त्र है, यानी कि एयर टू एयर है, कौन सा है इनमें से? तो राइट आंसर हो जाएगा अस्त्र, जिसे जो है डीआरडीओ ने भारत में विकसित किया है, डीआरडीओ ने। निम्नलिखित में से कौन सा कण परमाणु के नाभिक से संबंधित नहीं है? Electron, proton, neuron, sorry neutron या मेरोन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेरोन। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या हाइड्रोजन न्यूक्लियस। तो देखिए सबसे ज्यादा जो द्रव्यमान होता है वो होता है न्यूट्रॉन का। कितना होता है ये देख लेते हैं। देखिए इलेक्ट्रॉन की अगर बात करें तो ये होता है zero point triple zero five four nine A M U. Proton का होता है one point zero zero seven two eight A M U. Neutron का होता है one point zero zero eight six seven A M U और हाइड्रोजन न्यूक्लियस का जो द्रव्यमान होता है वो होता है one point zero zero seven eight three M A M U. तो जो सबसे ज्यादा होता है वो होता है न्यूट्रॉन का एट सिक्स सेवन। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, एस चंद्रशेखर का नाम निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के साथ जुड़ा हुआ है? ब्रह्मांड विज्ञान, रसायन विज्ञान, तरल यांत्रिकी या खगोल भौतिक भौतिकी। तो सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, ठीक है, ये भारत में जन्मे कौन थे? अमेरिकी वैज्ञानिक थे और जो किससे रिलेटेड है? खगोल भौतिकी से। ठीक है, 1983 में जो है इन्हें नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। ठीक, नेक्स्ट देखिए, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ज्यादातर कहाँ इस्तेमाल होता है? माइक्रो ओवन में, सौर्य हीटरों में, धुलाई मशीनों में या रेफ्रिजरेटरों में? रेफ्रिजरेटरों में। तो सीएफसी जो है वो किससे मिलकर बनती है? कार्बन, क्लोरीन, हाइड्रोजन और फ्लोरीन से बनती है सीएफसी।
और ये किसमें इस्तेमाल होती है? रेफ्रिजरेटरों में का, काम करती है। ठीक है, इसके अलावा किसमें यूज होती है? इनहेलर में जो है सीएफसी यूज की जाती है। आ, जो फोम के गद्दे होते हैं उनमें भी सीएफसी का यूज किया जाता है। ठीक, अगला है निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस नहीं है? उत्कृष्ट गैस मीन्स इनमें से कौन सी है जो नोबल गैस नहीं है? तो हमें पता है नोबल गैस कितनी होती है, छह होती हैं। कौन कौन सी होती है? हीलियम होती है, नियोन होती है, आर्गन होती है, इसके अलावा क्रिप्टोन, जीनोन और रेडॉन होती है। तो छह होती है नोबल गैसेस। ओके, तो हीलियम भी, ऑर्गन भी, नियोन भी, हाइड्रोजन जो है वो नो, नोबल गैस नहीं होती। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, विज्ञापन साइन बोर्डों और सजावटी बत्तियों में आमतौर पर प्रयुक्त की जाने वाली गैस है क्लोरीन, हाइड्रोजन, नियोन या नाइट्रोजन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? कौन सी गैस यूज करते हैं? नियोन गैस का यूज किया जाता है। अगला है बर्फ पानी पर इसलिए तैरती है क्योंकि बर्फ ठोस होती है और पानी तरल। बर्फ का घनत्व पानी की अपेक्षाकृत कम होता है, बर्फ का घनत्व पानी की अपेक्षाकृत अधिक होता है, या बर्फ का घनत्व उतना ही होता है जितना कि पानी का। तो देखिए बर्फ ठोस होने के बावजूद जो है वो पानी पर तैरती है। क्यों? क्योंकि बर्फ का घनत्व जो है वो पानी की अपेक्षाकृत कम होता है। घनत्व कम होने के कारण ही जो है बर्फ पानी पर तैरती है। पायसीकारक एक एजेंट है जो पायरस को स्थायी कर देता है, पायरस के घूर्णन में मदद करता है, प्रक्षेपण की तीव्र को तीव्र करता है, पायस का समांगीकरण करता है। तो पायसीकारक यानी कि इमल्शन, ठीक है, या इमल्सीफायर। पायसीकारक क्या हो जाएगा? इमल्सीफायर। क्या करता है इमल्सीफायर? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पायसन को क्या देता है? स्थायी रूप देता है। तो पायस को स्थायी रूप देता है। इमल्शन को क्या करता है? पायसिकार इमल्स इमल्सीफायर जो है इमल्शन को स्थायी कर देता है। ठीक है, भारत की मिसाइल अग्नि टू है न्यूक्लियर मिसाइल, पृथ्वी से आकाश मिसाइल, पृथ्वी से पृथ्वी मिसाइल या पृथ्वी से सागर मिसाइल। तो मिसाइल अग्नि टू जो है ये है पृथ्वी से पृथ्वी मिसाइल। ओके, यानी कि पृथ्वी से पृथ्वी मिसाइल का मतलब क्या है? सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। ओके, और इसे विकसित किसने किया? डीआरडीओ ने इसे विकसित किया था। नेक्स्ट देखिए, पिक्नोमीटर नामक उपकरण का उपयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? घनत्व, सौर विकिरण की तीव्रता, भूकंप की तीव्रता या उच्च तापमान। तो पिक्नोमीटर का यूज जो है किया जाता है घनत्व मापन के लिए, द्रव के घनत्व मापन के लिए। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
वायु को संतृप्त कब माना जाता है? जब यह बंजर भूमि पर चलती हो, जब इसमें जल वाष्प का अंश अधिक हो, जब इसकी मोटाई अधिक हो या जब दाब न्यूनतम हो। तो वायु को संतृप्त कब माना जाता है? जब इसमें जलवाष्प की मात्रा क्या होती है? अधिक होती है। तो बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, पक्षियों को बहुत ऊंचाई पर उड़ते समय सांस की परेशानी क्यों नहीं महसूस होती? उनके फेफड़े बहुत बड़े होते हैं, वे निष्क्रियता के साथ उड़ते हैं, उनमें अतिरिक्त वायु कोश होते हैं, वे कम ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं। तो क्यों नहीं होते उन्हें सांस की परेशानी? क्योंकि उनमें अतिरिक्त वायु कोश होते हैं, यानी कि एयर सैक्स जुड़े होते हैं, एयर सैक जुड़े होते हैं, इसलिए जो है हाँ, उन्हें सांस की परेशानी नहीं होती ऊंचाई पर। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा प्रक्षेपास्त्र भूमि से वायु में जाने वाला प्रक्षेपास्त्र है? त्रिशूल, के फिफ्टीन, सागरिका, ब्रह्मोस या अग्नि। तो सतह से वायु में जाने के लिए कौन सा प्रक्षेपास्त्र है? त्रिशूल। ठीक है, नेक्स्ट टू जी स्पेक्ट्रम में प्रयुक्त जी अक्षर क्या है? गवर्नेंस, ग्लोबल, जनरेशन या गूगल। टू जी स्पेक्ट्रम क्या है? सेकंड जनरेशन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जनरेशन। ठीक, नेक्स्ट, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? गैलीलियो, जेएल बेयर्ड, कॉपरनिकस या केपलर? तो सौर प्रणाली की जो खोज थी वो की थी केपलर ने। निकोलस नहीं, सॉरी, ओके, केपलर ने की थी सौर प्रणाली की खोज। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन निर्गम उपकरण नहीं है? इंकजेट मुद्रक, प्लॉटर, प्रकाशिक लक्षण अभिज्ञाता या स्पीकर। तो निर्गम उपकरण मीन्स जो इनमें से आउटपुट डिवाइस नहीं है। कंप्यूटर का क्वेश्चन है वैसे ये, जो आउटपुट डिवाइस नहीं है वो बतानी थी। तो देखिए प्लॉटर, स्पीकर और प्रिंटर, ये इंकजेट मुद्रक है यानी कि इंकजेट प्रिंटर। तो तीनों क्या होते हैं? आउटपुट डिवाइस होते हैं। तो जो नहीं होता है वो है प्रकाशिक लक्षण अभी क्या आता है, वैसे क्या होता है पता नहीं मुझे, बाकी ये तीनों आउटपुट होते हैं, इसका इंग्लिश में नहीं पता क्या कहेंगे इसको। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत में समस्त अंतरिक्ष यान प्रचालन का मर्म केंद्र एमसीएफ यानी कि मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी का मुख्यालय कहाँ है? हैदराबाद आंध्र प्रदेश, थुम्बा केरल, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश या हासन कर्नाटक। तो देखिए यहाँ पे पूछा है एमसीएफ मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ये है हासन कर्नाटक में। ठीक है, डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ओटो हान किस आविष्कार के लिए प्रसिद्ध हैं? तो किस आविष्कार के लिए प्रसिद्ध है ओटो हान? एटम बम के आविष्कार के लिए।
ठीक है, अगला है सूर्य का प्रकाश, तापमान, वर्षा दाब तथा वायु वेग एक साथ क्यों क्या बनाते हैं? पर्यावरण, परिवेश, जलवायु कारक या जैविक यौगिक। तो देखिए सूर्य का प्रकाश हो, तापमान हो, आर्द्रता हो, वायुमंडलीय दोष, वायु वेग और वर्षा, ये सारे मिलकर जो है जलवायु का निर्माण करते हैं। तो जलवायु कारक जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। सौर ऊर्जा का कारण क्या है? संलयन अभिक्रिया, विखंडन अभिक्रिया, दहन अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया। तो देखिए सौर ऊर्जा का जो कारण है वो है संलयन अभिक्रियाएं। ठीक है, नाभिकीय संलयन जो होती है वो नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं। सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो न्यूक्लियर अभिक्रिया द्वारा। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, या फिर नाभिकीय संलयन कह लीजिए, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा साधन जो है नवीकरणीय योग्य है? यूरेनियम, कोयला, इमारती लकड़ी या प्राकृतिक गैस। तो नवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं? जो इजीली जो है दोबारा अवेलेबल हो जाएं, वो होते हैं नवीकरणीय संसाधन। ओके, यूरेनियम, कोयला, इमारती लकड़ी या प्राकृतिक गैस। तो नवीकरणीय वो योग्य जो है वो है इसमें इमारती लकड़ी। इसके अलावा और कौन होते हैं नवीकरणीय योग्य? जैसे सौर ऊर्जा हो गई, यानी कि सूर्य से जो ऊर्जा प्राप्त की जाती है, वायु ऊर्जा है, जैव ऊर्जा है, जल ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ये सारे क्या हैं? नवीकरणीय हैं। और यहाँ पे जो ये कोयला दिया है, प्राकृतिक गैस हो गया, यूरेनियम है, पेट्रोलियम है, थोरियम है, ये सारे हैं अनवीकरणीय संसाधन। ठीक है, जो एक बार खत्म हो गए तो जिन्हें बनने में जो है करोड़ों साल लग जाते हैं, वो होते हैं अनवीकरणीय संसाधन। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित में से क्या नवीकरणीय योग्य संसाधन नहीं है? जो नहीं है वो बताना था। तो ज्वार शक्ति भी है, भूतापीय ऊष्मा भी है, विकिरण ऊर्जा, ये तीनों क्या है? नवीकरणीय योग्य संसाधन है। थोरियम क्या है? अनवीकरणीय संसाधन। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने में किस कण की जरूरत होती है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या पॉजिट्रॉन। तो यूरेनियम विखंडन की जो प्रक्रिया उसे जारी रखने में न्यूट्रॉन की जरूरत होती है। तो सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। पीएम 2.5 दर्शाने वाली वायु की गुणता अधिक खतरनाक होती है। पुरातत्वीय स्मारकों के लिए, राष्ट्रीय पार्कों के लिए, वनस्पति उद्यानों के लिए, वृद्ध पुरुष और महिलाओं के लिए। तो पीएम 2.5 पर्टिकुलेट मैटर 2.5 जो है आ, मतलब ये किसके लिए ज्यादा खतरनाक होती है? ये खतरनाक होती है वृद्ध पुरुष और महिलाओं के लिए। ठीक है, डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और ये खतरनाक क्यों होती है? क्योंकि इसमें क्या पाया जाता है? धुआं होती है, धूल होती है, जो क्या होते हैं फेफड़े तक पहुंच जाते हैं और जिससे स्वास्थ्य को गंभीर नुकसान पहुंचता है। तो डी ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चयन करना है कि कौन सी जो है मिसाइल जो है किससे रिलेटेड है। सबसे पहले अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल, इनमें से कौन सी है अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल? तो वो है अग्नि द्वितीय, अग्नि सेकंड जो है ये अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है। फिर है अल्प दूरी से पृथ्वी से पृथ्वी मिसाइल, यानी कि कम दूरी पर सतह से सतह मार करने वाली जो मिसाइल है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है पृथ्वी। पृथ्वी से आकाश मिसाइल यानी कि सतह से वायु में मार करने वाली कौन सी है? तो ये हो जाएगी त्रिशूल। टैंक विधि मिसाइल कौन सी है इसमें? नाग। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा गुण भारी पानी यानी कि हैवी वाटर में नहीं होता, जो नहीं होता है वो बताना है। तो देखिए यह संक्षारण उत्पन्न करता है, बिल्कुल सही है। भारी पानी का हिमांक साधारण पानी से ज्यादा होता है, ये भी सही है। भारी पानी का घनत्व साधारण पानी से अधिक होता है, ये भी सही है। ये गलत है कि भारी पानी का क्वथनांक साधारण पानी से कम होता है, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि भारी जल का जो क्वथनांक होता है वो साधारण पानी से ज्यादा होता है, साधारण जल से ज्यादा होता है, कम नहीं होता है, तो इसीलिए गलत हो जाएगा इसमें। ठीक है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसे भारतीय मिसाइल प्रौद्योगिकी का पिता कहा जाता है? तो मिसाइल प्रौद्योगिकी का, जिसे मिसाइल मैन भी कहते हैं, कौन है? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को। अग्नि का सही वर्णन निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? अग्नि क्या है? एक दीर्घप्रास मिसाइल है, यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल है, तो फ सी ये जो है सही हो जाएगा। आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध को किस समीकरण के द्वारा व्यक्त किया जाता है? आइंस्टीन ने जो है कौन सी इक्वेशन दी थी इसमें से? E equal to M C square. E क्या है यहाँ पे? एनर्जी या ऊर्जा कह लीजिए। एम क्या है? द्रव्यमान है। और सी क्या है यहाँ पे? प्रकाश की चाल है। तो E equal to M C square किसने दिया था? ये आइंस्टीन ने दिया था। रेफ्रिजरेटर में शीतलन किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है? तो किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है? संपीड़ित गैसों के अकस्मात प्रसरण से। ठीक है, और इसमें कौन सी गैस होती है? फेयोन गैस होती है। व्यक्ति पृथ्वी की सतह की तुलना में चंद्रमा की सतह पर अधिक ऊंचा क्यों उछल सकता है? रीजन क्या है? क्योंकि चंद्रमा में गुरुत्वाकर्षण के कारण पृथ्वी की तुलना में कम होता है। चंद्रमा पर कोई अंतरिक्ष यात्री नली की सहायता से नींबू का शरबत क्यों नहीं पी सकता? क्यों नहीं पी सकता? क्योंकि चंद्रमा पर कोई भी वायुमंडल नहीं है, तो वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण जो है नली की सहायता से नींबू का शरबत नहीं पिया जा सकता। ओके, तो बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर क्या नहीं होने के कारण वहां किसी प्रकार का जीवन नहीं है? नाइट्रोजन, गंधक, ऑक्सीजन या फिर जल।
तो राइट आंसर यहाँ पे इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि सी आएगा या डी आएगा, तो इसको मैं बाद में बताती हूँ वैसे, ठीक है। अगला देखिए, उच्च तापमान की सहायता के लिए अंतरिक्ष यान में निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग किया जाता है? F E, T I, N I या पी बी। तो अंतरिक्ष यान में जिस धातु का प्रयोग किया जाता है वो है टाइटेनियम, मीन्स टी आई का। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ताम्र की डिस्क में एक छेद है, यदि डिस्क को गर्म किया जाएगा तो छेद का आकार क्या हो जाएगा? बढ़ता है, घटता है, उतना ही रहता है, पहले बढ़ता है और फिर घटता है। तो देखिए जब जो ताम्र की डिस्क होती है और उसको गर्म करेंगे तो उसके छेद का जो आकार है वो घटेगा, ठीक, क्योंकि गर्म करने पर जो धातु होती है उनका आकार क्या होता है, हाँ एक मिनट, तो देखिए गर्म करने पर क्या होगा, धातुओं का आकार क्या होता है वो बढ़ जाता है, लेकिन उसके बीच में छेद है तो उसका आकार जो है वो घटता जाएगा, ठीक, क्योंकि उस छेद का आकार पूछा है इसने। अगर आपसे पूछता है कि धातु को जब हम जलाएंगे तो उसका आकार कैसा होगा, तो वो तो बढ़ता जाएगा, लेकिन ये छेद जो होगा वो क्या होता जाएगा, वो घटता जाएगा। तो बी ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस कोटि के फोटो प्रिंट की जीवन अवधि सबसे लंबी होती है? मीन्स इसने पूछा है कि किस टाइप के जो फोटो होते हैं वो लंबे टाइम तक चल सकते हैं, तो वो होते हैं श्वेत श्याम प्रिंट, यानी कि जो ब्लैक एंड व्हाइट फोटो होते हैं वो ज्यादा चलते हैं as compare to coloured photo. क्यों? क्योंकि कलर्ड फोटो जो होते हैं वो डाई की सहायता से रंग किए जाते हैं और डाई जो होती है वो टिकाऊ नहीं होती है। सूर्य के प्रकाश में कह लीजिए या नमी कह लीजिए, वो क्या हो जाती है, धुंधली पड़ जाती है। लेकिन जो ब्लैक एंड व्हाइट होती है उसमें क्या किया जाता है, सिल्वर धातु का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, सिल्वर मेटल का, इसीलिए जो है वो ज्यादा दिनों तक सुरक्षित रहते हैं। ओके, नेक्स्ट है फोटोग्राफी में मुख्य रंग से कौन से कलर होते हैं? तो देखिए फोटोग्राफी में तीन कलर होते हैं, आरजीबी। आरजीबी याद कर लीजिए, रेड, ग्रीन और ब्लू, यानी कि लाल, हरा और नीला। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे है कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर व्यक्ति भारहीन महसूस करता है क्योंकि पृथ्वी के आकर्षण का बल क्या होता है, अभिकेंद्र बल के समान होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होता है। पृथ्वी का जो आकर्षण बल होता है वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होता है, इसीलिए कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर व्यक्ति जो है भारहीन महसूस करता है। आधुनिक चर्म शोधन उद्योगों में ऐसी कौन सी भारी धातु पाई जाती है जो विषैली होती है? निकल, जस्ता, क्रोमियम या सीसा। तो टैनिंग वाले जो उद्योग होते हैं उसमें क्या होता है, चमड़े को बदला जाता है, उसका शोधन किया जाता है और उनमें कौन सी धातु होती है, उसमें होती है क्रोमियम, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ओके, तो ये थे एनसीईआरटी से रिलेटेड कुछ important question. Thank you so much.